ये मंदिर चार युगों की कहानी बताता है जैसे जैसे युग खत्म होते जाएंगे इस मंदिर के चार स्थम भी खत्म हो जाएंगे हम आपको बताते हैं एक ऐसे मंदिर के बारे में जो युगों की कहानी बताता है महाराश्च के एहमद अगर जीले में हरीश्चंद्रगर नाम के कीले में एक गूफा है जिसमें मंदिर है केदारेश्वर महादेव भगवान का इस मंदिर में एक शिवलिंग है जो चारो तरफ से पानी से गिरा हुआ रहता है कहते हैं कि केवल इस मंदिर में डर्शन मातर से लोगों के पाप धिल जाते हैं इस मंदिर में चार स्थम्भ है और चारो स्थम एक एक युग का प्रतीख है ऐसा कहा जाता है कि इन स्थम्बों का निर्मान सत्यूग, त्रेता यूग, द्वापर्यूग और कल्यूग के प्रतिनिदृत के रूप में किया गया था जैसे जैसे यूग खत्म हुए वैसे वैसे एक एक स्थम ढह गया अब इस मंदिर में केवल एक ही स्थम बचा हुआ है, यहां के लोगों का मानना है कि जैसे ही कल्यूग खत्म होगा ये स्थम भी ढह जाएगा इस मंदिर से जुड़ा एक और रहस्य है, जहां पर एक तालाब बना हुआ है, जिसका पानी कभी सूपता नहीं है गर्मी में ये पानी ठंडा और सर्दी में इसका पानी गर्म रहता है ऐसी और भी रोचक जानकारियों के लिए नेशन मीरर के सभी सोशिल मीडिया प्लेटफोर्म को फोलो करना ना भूले